वीडियो में हम यह जान लेते हैं कि रूट क्या है और रूटिंग क्या है तो दोनो रूट और रूटिंग दोनों एक ही वर्ड है रूट का मतलब होता है कि किसी स्मार्ट फोन पर फुल कंट्रोल फुल कंट्रूल का मतलब कि जो उसके हाड़वेर्स है और जो उसका सौफटेर है उन दोनों में फुल एक्सेस आप उसमें कुछ भी कर सके कि चाहे आप उसमें अलग से कोई अलग से ओपरेटिंग सिस्टम डाल दें उसी स्मार्ट फोन में या कुछ स्पेशल आप आप इंस करना है मतलब कि जो स्पेशल डाइगनोस्टिक पोर्ट है उसको इनेवल करने के लिए आपको एक विशेशा अधिकार एड्मिनिस्ट्रेटिव प्रिबलेज की जरूवत होती है मतलब की एक फुल कंट्रोल की जरूवत होती है जिसके माध्यम से आप किसी भी डिवाइस का इमियाई वगारा रिप्यार कर सके तो उसके लिए हमें रूट की जरूवत होती है रूट मतलब की एक विशेशा अधिकार जब भी हम कोई स्मार्टफोन मार्केट से खरीते हैं तो उसमें एक कंपनी द्वारा लिमिटेड एक्सस दिया जाता है उसके हाडवेर उसके साफ कि मैं बात करूं तो कुछ उसके कंपनी के प्री इंस्टॉल्ड एप्स रहते हैं उसको हमान इस्टॉल नहीं कर सकते बिना रूट किये हुए और जैसा कि मैं बात करूं नहीं उसमें कोई आप डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम डाल सकते मालीजे आपका जो मतलब आपका इंड्रोइड वर्जन को भी बढ़ा सकते हैं मालीजे 4.4 है और यदि वो डिवाइस आपका काफी पापलर है और उसका जो कस्टम रोम है इंटरनेट पर उपलब्द है मालीजे नौगट उपलब्द है या मार्स मेलो या लॉलीपॉप तो उन वर्जन को आप रूट करके इंस्टॉल कर सकते हैं और कुछ जो ऐपस हैं जो की स्पेशल ऐपस हैं जैसे स्क्रίν रिकॉर्डिंग अर रवह कुछ और आसे जनको इंस्टॉल करने के लिए रूट किग रडल आ के लिए तो उन इसे श्तुय का आप यूस कर सकते हैं साथ में कुछ डिवाइस ऐसे भी है जिनको बिना आप root किये हुए जिनका diagnostic port आप enable नहीं कर सकते आई में repair करने के लिए तो rooting करने के बाद जो है आप ओ diagnostic port enable कर सकते हैं और IMEI और उसका basement वगारे सब कुछ repair कर सकते हैं अब हम root के advantage के बारे में जानेंगे कि मतलब root करने के बाद हम क्या क्या कर सकते हैं तो root करने के बाद आप किसी phone का सबसे पहले तो उसके pre-installed apps को हटा सकते हैं मतलब कि जो company के install apps रहते हैं जैसे कि मान लिजे gallery हो गया या camera का app हो गया या play store हो गया या उसके कुछ setting से सम्मंदिन जो चीजे हैं उन्हें हम generally बिना root के हुए install नहीं कर सकते हैं तो उन्हें हमें administrator permission की जरौत होती है तो जो हम root कर लेते हैं तो हम administrator हो जाते हैं मतलब अपने phone के मालिक हो जाते हैं तो उसके अंदर हम software में कोई भी बदलाव कर सकते हैं उसके बाद जो है हम special apps को भी run कर सकते हैं कुछ ऐसे special apps होते हैं जो बीना root permission के run ही नहीं होते हैं मतलब कि बिजूइन के जिनको run करने के लिए administrator privilege की जरौत होती है तो root करने के बाद उन्हें special apps को भी हम run कर सकते हैं और जो अगला advantage है वो यह है कि हम इसमें कोई भी operating system डाल सकते हैं मतलब android का कोई भी version आप install कर सकते हैं यह दि उस device के लिए internet पर custom room उपलब्द है तो माल लीजे custom room से मैं यह आदि आपको इस पश्ट करूँ की जैसा आपको phone है वो lollipop version से आंगे का official version उपलब्द ही नहीं update कराने के लिए तो फिर हम क्या करेंगे और हमको 7.0 यानि नौगट चाहिए है तो हम उसका इंटरनेट पर custom room फाइंड आउट करेंगे दि नौगट उपलब्द है तो उसको हम पहले root करेंगे root करने के बाद आप जो है उसमें नौगट डाल सकते हैं जो की customized android operating system होता है कस्टम रूम रूट करने का जो और अगला सबसे बड़ा advantage है मतलब कि जैसा कई बार आपको आई में आई और serial number बगर चेंज करना होता है अपने smartphone का तो कुछ ऐसे बड़े smartphone है जो काफी costly smartphone है तो उनको आई में रिपैर करने के लिए आपको special diagnostic port की जरुत पड़ती है वो diagnostic port सिर्फ जो है administrator mode में ही open होता है तो उसको open कराने के लिए मतलब diagnostic port enable करने के लिए आपको phone को route करना पड़ता है आप उसके बाद ही आई में आई वगेरा repair कर सकते हैं आई आई अब route को और भी deep में समझते हैं windows के माध्यम से windows computer के माध्यम का example लेकर के कि जैसा windows में होता है कि जो windows का guest account है वो एक limited access account होता है और जो administrator account है तो उसके अंदर जाकरके हम guest account को delete भी कर सकते हैं उसमें limited access policy भी लगा सकते हैं मतलब कि किस apps को run कर पाए किस को not run कर पाए और उसमें से disk space भी share कर सकते हैं और किसी apps को uninstall कर पाए हमारा guest user या न कर पाए तो कोई भी हम policy administrator account उसका वापने कंप्यूटर पर्पूरा फुल कंट्रोल होता है उसमें से आप चाहें तो कुछ भी पर्पॉर्म कर सकते हैं वर्क वैसे ही हमारे Android phone के साथ होता है जब भी हम को Android phone company से खरीते हैं तो company हमेशा Android phone में limited access देती है hardware और software में तो software में इसलिए limited access देती है ताकि हम उसके hardware पर full control ना कर पाए उससे क्या होता है आप hardware पर यदि full control पा लेते हैं तो आप उसके CPU की overclocking भी कर सकते हैं या उसके software उससे भी छड़कानी कर सकते हैं जिससे क्या होगा कि mobile बार बार रिकॉल होगा और बार बार आपको service center जाना पड़ेगा जिससे क्या है mobile का जो rating है mobile की rating घटती ही है उसके बाद company को भी ज्यादा service देनी पड़ती है उसलिए वो company क्या करती है कि limited access देती है मतलब कि बीना root किया हुआ phone देती है मतलब कि बीना administrator privilege यानि बीना विसेशाधिकार वाला phone देती है कि ताकि हम उसके जो software है उसमें कोई बदलाव ना कर पाए तो उसके software में कोई भी बदलाव करने के लिए या hardware में पूरा control पाने के लिए हमें उस स्मार्टफोन को root करना होता है root करने के बाद आप उसमें कोई भी operating system डाल सकते है या किसी भी pre installed apps जो की company से install किया गया है उस apps को भी आप जो है uninstall कर सकते है या आप जो है अपने software और hardware पर full control पा लेते हैं root करने के बाद तो मेरे कहने का मतलब यही है इस example का मतलब की जो हमारा company से जो installed operating system आता है Android के लिए वो हमें सा limited access रहता है उसमें कोई ऐसा विशेसा अधिकार नहीं है कि किसी special apps को हम run कर पाएं या कुछ भी बदलाव कर पाएं उसके operating या उसके pre installed apps पर तो कुछ यही है root जिसको हमने computer के administrator से समझा अब हम root के disadvantage के बारे में जान लेते हैं तो root का जो सबसे बड़ा disadvantage यह है कि यह आप अपने smartphone को warranty के अंदर यह आप root कर देते हैं तो आपकी warranty जो avoid हो जाती है मतलब कि कि जो आपकी warranty वो जो है वो हमेशा के लिए चली जाती फिर अपने handset को आप warranty में repair या replace नहीं करा सकते हैं या repair नहीं करवा सकते हैं उसका कारण यह है कि जो company operating system बनाती है तो उसमें सिर्फ limited access ही देती है और root करने के बाद जो है आप unlimited access कर सकते हैं मतलब कि administrator privilege में जाके उसके hardware को overclock करा सकते हैं या उसके hardware control से आप छेड़खानी कर देते हैं जिस वज़े से company जो है handset की हटा देती हैं तो फिर वो जो आपका handset warranty में नहीं आएगा इसलिए जब तक आपका handset warranty में रहता है तो उसे हमें route नहीं करना चाहिए उसके बाद उसके बाद जो अगला जो है यदि हम उसमे custom room install करते हैं अपने smartphone में route करने के बाद तो जाहिर सी बात है custom room में जो काफी सारे apps रहते हैं वो unusable app रहते हैं वो ज़्यादा data भी मतलब access करते हैं बिना किसी वज़ए कि ज़्यादा data access करते हैं दूसरा काफी साथ ज कम हो जाती है आपको वर्जन दो बढ़ जाता है पर कहीं ने कहीं आपको बैटरी में शिकायत आने लगती है कई बार सही से camera नहीं काम करेगा उल्टा camera काम करेगा या sound में थोड़ा बहुत effect समझ में आ जाता है तो custom room में भी कुछ कभी न कभी किसी भी किसी handset में problem आ सकती ह है after that जब आप custom room install कर लेते हैं तो कुछ ऐसे hidden apps भी साथ में install हो जाते हैं जो कि जाके device की settings में install रहते हैं जीने हम देख नहीं पाते hidden type रहते हैं वो आपकी जानकारी को भी share कर सकते हैं किसी दूसरे server पर मतलब कि आपकी जानकारी को आपको पता भी नहीं चलेगा और आपक कि जो कुछ मुख जानकारी हैं जैसे Gmail है WhatsApp है या Facebook है वो सब आसानी से hack किये जा सकते हैं custom room में इसलिए company जो है कभी custom room install करने के लिए allow नहीं करती या phone को root करने root करके नहीं देती user को ताकि उसका control फुल access ना हो तो अब हम यह जान लेते हैं कि किसी भी android smartphone को root कैसे करते हैं किसी भी android phone को root करने केी लिए हमें super user zip को flash करना होता है पर उसके लिए सबसे पहले हमें bootloader unlock करना होता है यदि किसी handset को हम root करना चाहते हैं तो उसकी bootloader सबसे पहले हमें unlock करना पड़ेगा bootloader unlock करने के बाद TWRP recovery को हमें flash करना पड़ता है और उस recovery को install करने के बाद मतलब TWRP को install करने के बाद हम superuser.zip को copy करते हैं इंटरनेट से download करके जो की root file होती है तो root file को download करने के बाद हम अपने memory card या अपने phone की storage पर copy कर लेते हैं फिर recovery mode में जो हम phone को boot कर आते हैं तो वहाँ से फिर हम update install from SD card select करके उस super user zip को install कर लेते हैं जिसके बाद से हमारा phone root हो जाता है उसके बाद से हम उसमें कोई भी special app या कोई को भी custom room install कर सकते हैं और हम चाहें तो कुछ apps के माध्यम से अपने जो android smartphone उनको root कर आ सकते हैं जैसे कि आपका kingo root हो गया या flashy file हो गया या कुछ और भी other routing के बहुत सारे apps आते हैं कोई भी apps आप download करके root कर सकते हैं बसरते जो सबसे अच्छा तरीका है root करने का वह TWRP install करके आपको super user zip से flash कर देना हैं तो जो आपको phone है वह root हो जाएगा पर उसके लिए boot loader unlock होना must है पहले आपको boot loader unlock करना होगा उसके बाद TWRP recovery install करनी होगी और TWRP recovery install करने के बाद आपको super user zip से flash करना होगा उसके बाद आपका जो phone है वो root हो जाएगा फिर उसमें आप कोई भी बदलाव कर सकते हैं उसके software से अभी तक हमने Android phone को root करने के बारे में जाना और उसके advantage advantage के बारे में जाना और उसे root कैसे करते हैं ये भी जाना पर अब हम ये जान लेते हैं कि root तो हमने अपने smartphone को कर लिया अब उसे unroot कैसे करें मतलब उसको company mode में कैसे ले जाए कि जो हमारा smartphone जैसा company से था वैसा हम उसको उसकी warranty दुबारा से पासा के तो उसके लिए हम उसको पूरा flash करना पड़ेगा whole flash करना पड़ता है जैसे माली जै आपका जो भी android smartphone है उसका जो custom room आपने install का रखा था तो उसको हटाने के लिए हमें officially वापस से stock room install करना पड़ेगा उसमें तो उसके लिए सबसे पहले आपको internet से उस model का stock room download करना पड़ेगा जो उसका official firmware है उसके बाद उस official firmware से उसको completely flash करना पड़ेगा और flash करने के बाद वो जो है तो सारा routing जो हटा देगा और दुबारा से वो officially mode में एक limited access में आ जाएगा मतलब कि एक फिर से वो जो है बीना route वाला operating system हो जाएगा जैसा कि company ने हमें दिया था तो company हमेसा कभी भी route operating system तो देती नहीं तो वो limited access वाला जो official stock room है वो हम install कर लेंगे तो हमारी warranty फिर से वापस आ सकती है तो कुछ इस तरह से आप flash करके अपने mobile phone को unroot कर सकते हैं तो इस वीडियो में हमने यह जाना कि कैसे हम route करते हैं कैसे हम unroot करते हैं और कैसे हम route करने के बाद किसी apps और custom room को install कर सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही thanks for watching my videos thank you very much